नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों, हम आप लोगों को जो है cits entrance exam 2023 के प्रिपरेशन के लिए 500 क्वेश्चन की इंपॉर्टेंट सीरीज चलाए हुए हैं। दोस्तों, ये आज आपका चौथा वीडियो है। दोस्तों, इससे पहले जो है हम आपको जो है Fitter Turner Machinist वालों के लिए डेली जो है ट्रेड थ्योरी के एमसीक्यू प्रोवाइड करते रहे हैं। आप जो है इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो Fitter प्रीवियस ईयर जो है क्वेश्चन पेपर करके प्लेलिस्ट बनाया हमने, और उसमें हमने लगभग आपको अस्सी, लगभग सत्तर अस्सी वीडियो प्रोवाइड कर दिया है। अगर आप जाकर उन सारी वीडियोस को देख लेते हैं दोस्तों, तो जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, चाहे cits का 2023 का एंट्रेंस एग्जाम हो या फिर कोई भी कंपटीशन का एग्जाम हो, तो आपके कोई क्वेश्चन छूटने नहीं पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है दोस्तों mechanicalproperties से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम देखेंगे कि मैकेनिकल प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में और cits entrance exam में, तो एक से दो क्वेश्चन आता ही आता है। तो आज की इस वीडियो में हम मैकेनिकल प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन को देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस सेशन को शुरू करते हैं। जो लोग नए हैं प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों, ताकि वो उनको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और cits entrance exam से जुड़ी हुई सारी जानकारी जो इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है उनको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, आज के पहले क्वेश्चन को देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि धातु का वह गुण जिसके कारण धातु में इलास्टिक डिफॉर्मेशन होती है उसे कहते हैं। तो अब इलास्टिक डिफॉर्मेशन क्या होती है, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन क्या होती है, पहले आप ये जान लीजिए। तो दोस्तों, जो इलास्टिक डिफॉर्मेशन होती है, कोई भी मटेरियल है अगर उस पर हम बल लगाते हैं या दबाव डालते हैं तो उसके आकार में परिवर्तन होता है। यदि वह आकार जो है में जो परिवर्तन होता है उसके आकार और साइज में यदि दबाव और प्रेशर को हटा लिया जाए तो वो पुनः अपनी पुरानी अवस्था में आ जाए या फिर आ, आ, आती हुई लगभग आपको प्रतीत हो, तो इस गुण को जो है इलास्टिक का गुण बोलते हैं। और इस डिफॉर्मेशन को जो पदार्थ में ये डिफॉर्मेशन मतलब कि एक प्रकार से उसके आकार आकृति में जो है विकृति आना, आकार और आकृति में जो विकृति आती है उसे डिफॉर्मेशन बोलते हैं। तो इस प्रकार के डिफॉर्मेशन को इलास्टिक डिफॉर्मेशन बोलते हैं। इसी का जस्ट अपोजिट होता है दोस्तों प्लास्टिक डिफॉर्मेशन। क्या? Plastic deformation. तो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन क्या होता है दोस्तों कि जब किसी वस्तु या फिर पदार्थ पर बल लगाया जाए और उसके आकार आकृति में परिवर्तन हो जाए, लेकिन वो पुनः अपने आकृति को रीगेन या फिर उसको ना प्राप्त कर सके, तो ऐसे गुण को जो है दोस्तों प्लास्टिक का गुण कहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो क्वेश्चन कह रहा है कि धातु का गुण जिसके कारण धातु में इलास्टिक डिफॉर्मेशन होती है, तो वह कौन सा गुण होगा? प्लास्टिसिटी, स्टिफनेस, लचीलापन, टफनेस। तो क्या होता है दोस्तों लचीलापन? यहाँ पर अगर प्रत्यास्थता होता तो कर देते, लेकिन यहाँ पर लचीलापन होगा। जैसे किसी पदार्थ में अगर लचीलापन है, हम उसको मोड़ेंगे तो उसकी आकृति में अगर मान लीजिए वो एक सिंपल सी रॉड है, ये रॉड है, चलिए मैं तुमको आप, आप लोग को समझाता हूँ दोस्तों। देखिए ये कोई रॉड है, हाँ ठीक, ये रॉड है, तो इस रॉड को जो है दोस्तों थोड़ा दोस्तों अपनी मदर लैंग्वेज में हम चले जाते हैं तो उसके लिए सॉरी। तो ये जैसे आपका रॉड है, इसमें जो है लचीलापन है, तो लचीलापन है तो अगर आप इसमें यहाँ से प्रेशर अगर अप्लाई करेंगे इधर इधर से तो इस रॉड की साइज आकृति कुछ ऐसे हो जाएगी, लेकिन जैसे ये प्रेशर हटाएंगे तो ये आकृति पुनः क्या हो जाएगी, सीधी हो जाएगी। तो इसी गुण को जो है इलास्टिसिटी या फिर इलास्टि-, इलास्टिसिटी डिफॉर्मेशन बोलते हैं। तो यह गुण किसके कारण होगा, लचीलापन के कारण। तो आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ <coughs> कि धातु का वह गुण जिसके कारण वह कटिंग करने की क्षमता रखता है। तो कटिंग करने की क्षमता किस गुण के कारण रखता है, भंगुरता के कारण, टफनेस के कारण, डक्टिलिटी के कारण, हार्डने-, हार्डनेस के कारण। दोस्तों कटिंग करने की क्षमता जिसके कारण, जिस गुण के कारण धातु रखता है वो होता है हार्डनेस के कारण। आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धातु का वह गुण जिसके कारण उस पर चोट लगने पर वह टूट जाती है। तो धातु का वह गुण जिस पर चोट लगने के कारण वह टूट जाती है क्या होता है, हार्डनेस, भंगुरता, लचीलापन, टेनासिटी। दोस्तों वह गुण होता है भंगुरता, क्योंकि भंगुरता धातु का एक ऐसा गुण होता है <coughs> जिस पे चोट लगने पर या गिरने पर टूट जाता है। जैसे सीसा हो गया आपका, क्या हो गया, सीसा हो गया, आपने सीसा देखा होगा, सीसा, ठीक है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा, भंगुरता। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों आप लोग का कि धातु का वह गुण, धातु का वह गुण जिसके कारण खींचने पर वह टूटती नहीं है। तो खींचने पर टूटती नहीं है तो वह कौन सा गुण होगा, टेनासिटी, डक्टिलिटी, इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी। तो आपको पता है डक्टिलिटी मतलब तार बनाने के गुण को कहते हैं, इलास्टिसिटी धातु पर बल लगा के हटा लेने पर पुनः अपनी अवस्था में आ जाए, इलास्टिसिटी बोलते हैं। प्लास्टिसिटी अगर बल लगाया जाए किसी धातु पर तो वो अपनी जिस आकृति को गेन करे दोबारा वापस ना उसे प्लास्टिसिटी बोलते हैं। लेकिन आपका जो है धातु का वह गुण जिसके कारण खींचने पर वह टूटती नहीं, वह गुण होता है टेनासिटी। आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। टेनासिटी को बोलते हैं तनता, तनता। तो धातु का वह गुण जो कि जैसे किसी धातु को खींचने पर, तो धातु का वह अल्टीमेट पॉइंट जिस पर वह टूटने से पहले बल को सह लेता है, उसी बल को जो बोलते हैं टेनासिटी बोलते हैं या फिर तनता बोलते हैं। समझ गए ना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा टेनासिटी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि <clears throat> धातु के खरोंच, टूट फूट, अपघर्षक तथा प्रतिरोधकता के गुण को डैश डैश कहते हैं। तो कह रहा है कि धातु के खरोंच, टूट फूट, अपघर्षक तथा प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता के गुण को क्या कहते हैं, कठोरता, भंगुरता, चिमड़पन, दृढ़ता। तो उसे बोलते हैं दोस्तों कठोरता। क्या बोलते हैं, कठोरता। आप लोग दृढ़ता मत लगा दीजिएगा, दृढ़ता गलत हो जाएगा, कठोरता बोलते हैं। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धातुओं को उनके भौतिक गुणों से पहचाना जाता है, उनमें डैश डैश होती है। तो जिनको भौतिक गुणों से पहचाना जाता है उसमें क्या होती है? अस्थायी गलनीयता, परिवर्तन किए जा सकते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों धातुओं को उनके भौतिक गुणों से पहचाना जा सकता है, उनमें जो है गलनीयता होती है। क्या होती है? गलनीयता। आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धातु में भंगुरता के विपरीत गुण को डैश डैश विपरीत गुण को कहते हैं। तो भंगुरता के विपरीत गुण को क्या कहते हैं? भंगुरता होती क्या है? बल लगाने पर तुरंत क्या होता है? टूट जाता है। तो क्या होगा? दृढ़ता, तन्यता, प्रत्यास्थता, चिमड़पन। तो वह गुण होता है आपका दोस्तों तन्यता। धातु के भंगुरता के विपरीत गुण को क्या कहते हैं? तन्यता। आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है धातुओं को जब चुंबक चुंबक अपनी ओर खींचती है तो उसे चुंबकीय गुण कहते हैं। यह गुण डैश डैश में होता है। तो चुंबकीय गुण सिंपल से कह रहा है चुंबकीय गुण किसमें होता है? सभी प्रकार की धातुओं में गलत, नॉन फेरस धातुओं में ये भी गलत है, फेरस धातुओं में ये सही है दोस्तों, उपरोक्त में कोई नहीं, ये भी गलत है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा कि चुंबकीय का गुण किसमें होता है? फेरस धातुओं में होता है। कुछ अपवाद स्वरूप एकाध धातुएं हैं, लेकिन आपका जो मैक्सिमम जो होता है आपका फेरस धातुओं में ही चुंबकीय गुण पाया जाता है। तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धातु का वह गुण जब उस पर ताप व दबाव डाला जाए तो वह अपना आकार बदल लेती है, तो उसे डैश डैश कहते हैं। तो धातु का वह गुण जब उस पर ताप व दबाव डाला जाए तो अपना आकार बदल लेती है, तो उसे क्या कहेंगे? इलास्टिसिटी, प्लास्टिसिटी, डक्टिलिटी, टेनेसिटी। तो हमने आपको बताया जब धातु पर कुछ भी टेम्परेचर, प्रेशर, फोर्स लगाया जाए तो अगर वो अपना आकार बदल लेती है तो उसे क्या कहते हैं? प्लास्टिसिटी। क्या बोलते हैं? प्लास्टिसिटी। तो आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि किस गुण के कारण, किस गुण के कारण धातु की पतली तारें बनाई जाती हैं तथा तारें बनाते समय वह टूटती नहीं है, इस गुण को क्या कहते हैं? तो तार बनाने के गुण को क्या कहेंगे? वक्रता, आघातवर्धनी वर्धता, चिमड़पन, तन्यता। तो धातु के पतले तार बनाने के गुण को क्या कहते हैं? तन्यता। तो आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धातुओं का वह गुण जिसके कारण वह झटके सहन कर लेती है उसे डैश डैश कहते हैं। तो झटके सहन कर लेती है उसे क्या कहेंगे दोस्तों? शॉकिंग रेजिस्टेंस, मैलेबिलिटी, डक्टिलिटी, चिमड़पन। तो उसे बोलते हैं दोस्तों शॉकिंग रेजिस्टेंस। क्या बोलते हैं? शॉकिंग रेजिस्टेंस। जिस गुण के कारण वह, वह जो है झटके सहन करती है उसे शॉकिंग रेजिस्टेंस बोलते हैं। आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि धातुओं के किस गुण के कारण इसकी पतली चादरें बनाई जाती हैं। तो आपको बताना है दोस्तों धातु के किस गुण के कारण इसकी पतली चादर बनाई जाती है? भंगुरता, मैलेबिलिटी, तन्यता, कठोरता। तो दोस्तों धातुओं की जो पतली चादरें बनाई जाती हैं वो मैलेबिलिटी के कारण बनाई जाती हैं, जिसे आघात वर्धनीयता हिंदी में बोलते हैं, अंग्रेजी में मैलेबिलिटी बोलते हैं। तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, सुरक्षा गुणांक का सुरक्षा गुणांक डैश डैश होता है, मतलब सेफ्टी फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या होता है?
Working stress upon ultimate stress, ultimate stress upon working stress, tensile stress upon compressive strength stress, उपरो सॉरी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो सुरक्षा गुणांक होता है दोस्तों वो ultimate stress upon working stress का जो है अनुपात होता है। अल्टीमेट स्ट्रेस, स्ट्रेस मतलब क्या होता है कि आप जैसे कि आप मान लीजिए कि आप मान लीजिए एक आपके पास है लोहे का जो है सीट है, उस सीट पर आप जो है कोई भार लगाते हैं या दबाव डालते हैं तो उसमें जो है स्ट्रेस आएगा, तो उसका स्ट्रेस का चरम पॉइंट, चरम पॉइंट जितना वो सह सकता है, अल्टीमेट जितना वो सह रहा है एकदम अल्टीमेट। और वर्किंग स्ट्रेस मतलब जिस पर वो वर्किंग स्ट्रेस मतलब कि जितना उस पर उस समय कार्य कर रहा है। मतलब कहने का है कि कोई धातु की आपके पास चादर है तो वो जितना अधिकतम स्ट्रेस सहन कर सकती है और वर्तमान समय में वो जितना स्ट्रेस सहन कर रही है, इन्हीं दोनों के अनुपात को जो है सुरक्षा गुणांक कहते हैं। आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का दोस्तों है दोस्तों ये क्वेश्चन जो है अभी लास्ट नहीं है, सेकंड लास्ट है शायद। कास्ट सेकंड लास्ट नहीं अभी क्वेश्चन है दोस्तों। कास्ट आयरन में कार्बन की मात्रा होती है, तो कास्ट आयरन में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? एक परसेंट से दो परसेंट, तीन परसेंट से पाँच परसेंट, दो परसेंट से चार परसेंट, पाँच परसेंट से छः परसेंट। तो दोस्तों कास्ट आयरन में जो कार्बन की मात्रा होती है दोस्तों वो होती है दो परसेंट से चार परसेंट। तो आपका राइट आंसर दोस्तों जो है सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से वह धातु जिस पर मौसम का प्रभाव सबसे कम पड़ता है। तो कौन सी ऐसी धातु है जिस पर मौसम का प्रभाव सबसे कम पड़ता है? Steel, copper, cast iron, aluminium. तो दोस्तों कास्ट आयरन पर मौसम का प्रभाव सबसे कम पड़ता है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से वह कौन सी धातु है जो अति उत्तम बियरिंग व स्लाइडिंग सरफेस प्रदान करती है? तो ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, इस्पात, मिश्रित इस्पात। तो दोस्तों आपका हो जाएगा ढलवा लोहा जो है आपको उत्तम बियरिंग व स्लाइडिंग सरफेस प्रदान करती है, तो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि कास्ट आयरन में ग्रेफाइट की मात्रा होने से निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है? सेल्फ लुब्रिकेंट का कार्य करता है, बिल्कुल सही। आसानी से मशीनिंग की जा सकती है, ये भी सही। फिनिशिंग अच्छी होती आती है, बिल्कुल सही। टफनेस का गुण, गुण टफनेस का गुण जो है होता है, तो यही आपका गलत है दोस्तों। ये तीनों आपके सही हैं, गलत आपका कौन सा? डी। तो इसलिए आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, क्योंकि पूछ रहा है कास्ट आयरन में ग्रेफाइट की मात्रा होने से निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो आपका कथन नंबर डी सही नहीं है, टफनेस का गुण होता है, तो ये गलत है, और बाकी ये तीनों क्या है सही है, तो इसलिए आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि मशीन टूल्स, मशीन टूल्स के गियर बॉक्स, हेड स्टॉक आदि किस धातु के बने होते हैं? Wrought iron, mild steel, cast iron, medium carbon steel. तो दोस्तों मशीन टूल के गियर बॉक्स और हेड स्टॉक आपके कास्ट आयरन के बने होते हैं, तो आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? लौह अयस्क को निम्न में से किस भट्टी में पिघलाकर पिग आयरन बनाया जाता है? तो लौह अयस्क को किस भट्टी में पिघलाकर पिग आयरन बनाया जाता है? Blast furnace, cupola furnace, puddling furnace, crucible furnace. तो दोस्तों जो लौह अयस्क होता है उसे जो है ब्लास्ट फर्नेस में पिघला करके पिग आयरन बनाया जाता है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। पिग आयरन बनाने के लिए ब्लास्ट फर्नेस का इस्तेमाल किया जाएगा, राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आज का दोस्तों, ये आखिरी क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ब्लास्ट फर्नेस का तापमान होता है। तो ब्लास्ट फर्नेस का तापमान क्या होता है? 800 से 1200 डिग्री सेंटीग्रेड, 700 से 1500 डिग्री सेंटीग्रेड, 1000 से 2000 डिग्री सेंटीग्रेड और डी जो है 2000 डिग्री सेंटीग्रेड से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो है आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करेंगे और ये आपका रहा दोस्तों आज का होमवर्क। तो इस होमवर्क जो हम दे रहे हैं इसका क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर करेंगे और जिनका क्वेश्चन सही होगा उन्हें मैं थम्स और हार्ट दूंगा और जिसका गलत होगा मैं उसे राइट आंसर जो है बताऊंगा। तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर जो कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो जरूर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो लोग नए हैं भैया वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि CITS 2023 की फुल प्रिपरेशन और कोई भी जानकारी आपको CITS से रिलेटेड इस चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड की जाती है। तो मिलेंगे <clears throat> सॉरी दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।